खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाएं और फर्स्ट इंडिया न्यूस को सब्सक्राइब करें भूरतिय जनेता पार्टी के राष्ट्य उपाद्यक्ष ओम परकाश माथूर साहब फस्ट इंडिया नीूस के साथ मौजूले हैं हम खास बात चीट करते हैं माथूर साहब से माथूर साहब अभी आप राजस्थान में हैं दो दिन से राजस्थान में और लंबे अर्से के बाद राजस्थान में खास तोर पर जैपूर में आना हुआ हलाकि आप अपने गाओं निजी कारेकरमों में अक्सर आते रहते हैं कई कारेकरताओं ने आप से मुलाकात की और कल मुका दो राजस्थान आता रहे तो इसमें कोई नई बात नहीं है राजस्तान रूंगे तो क्य choking पिछले फैलास पर से राजस्तान मे काम कर रहूं तो आम कारे करतां से राजस्थान से चल्जा विए रहे हृता है बस इतना ही है तो और इसके अलावा कुछ नहीं, कहा जा रहा है कि राज़स्थान के कारेकर्टा है जो आपको अन्ह जिलों से बुला रहे हैं, आपके अन्हे जिलों में भी अब दोरे है या गर में कोई फंक्शन है इन दिनों कथाय भी बहुत चलती है जगे जगे तो सबाइग रूप से एक निरंद तर प्रक्या और कारिकरता की इच्छा है कि मेरा जैसा विक्ति भी उनके कोई कारिकम हो रहा तो जाता और मैं कोशिस करता हूं मैक्टिमम कस्टम निभाने का लेकिन क्योंके प्रवास इतना होने की वज़े से राजस्तान आना कम होता अब आभी वापस मांकर नेक्स्ट वीक में भी कापी शादिये हैं हो सकता और भी के जगे जाना हो आज जा रहा है कि आप राजस्तान में भी दोरा करने वाले हैं कमों बेश कई जिलों में जाने इस तरीके से भी चर्चाए। और देखे यह हमारी पार्टी स्ने और संवाास बड़ी है है हमारी पार्टी जो यहां तक पहुची है कारेकर्टा के मपुट से और dignatesतों ब्लपूत है और सवबापा कारेकर्टा अगर उस फिल्ड में जाता है और बीना मिले निकलो तो उसको भी लगता है यार आये थे ठीके दिली होगे तो क्या हो गया आगर दो मिन रुक के जाते हमारे हैं मन प्रसंद होता है वर शलिब दोरे और मैं कहता हूँ प्रवास तो पार्टी में हर नेतार और रेगुलर करते रहना चाहिए ये पार्टी प्रवाश के बल्बूते बही कार्यकरताओं को समाज को जोड़ा है लेकिन पार्टी में आजकल पोस्टर परमपरा आगई ये प्रवाश से ज़्यादा अब ये तो प्रगति का नियम है समाज के अनुसार सब अपने अपने दरह से बदलते हैं और परचार लेकिन अब ये नहीं व्यवस्ता है कि महराश्ट्र में अगर माथूर साहब जाते प्रभारी बनके ऐसी चर्चाएं है राजनेतिक तौर पर की तो ज्यादा बेटर होता है लेकिए स्टेट्स में कई स्टेट्स में जो है बीजेपी का ग्राफ घट रहा है थी रजी देख को पीछे किया गया जानबुच करके हमने एलाइंस के साथ चुनाव रोडा महाराश्ट में और एलाइंस को पूर बहुमत मिला लेकिन बीच में हमारा ही सयोगी एक धम ऐसी डिमांड करने लगे और दूसरों को मौका लग गया अब अच्छा मोका इनको तोड़ने का तो इ जीतंगी होती है वो तो एकसिडंटल सरकार एक बन गई इसले मैं है तो और वोट पर्सेंटरज है के मढ़ रहा ह। इसको मैं नहीं होता राजनीती में उतार जीथार होती ही रहती इसले में इसको दानी देखता बिलकुल गलत तरीक से ब्राइब जाए इसका कोई वोटिंग प्रसन नहीं है हाँ एक शणिक आंदोलन सब जगे खड़े होगे ना समझी की वज़े से यूद को आगे किया गया जान बुछ करके और आपने देखा होगा जिस परकार को उग्राइब शवावी के या जब यू उनके रहते विया होस में पास हुए है और यह हम पहड़ी बार नहीं करें रेगुलर होने वाली चीज है उसमें दो कॉलम नए अमेंडमेंट किया है और हर तस साल में मत करना होती है आज परदान मंतरी की जितनी भी जन उपयोगी योजना है जो लागू की है चाए वो बंदन किसान हो चाए बेंके खाते हो वो सारे सारे दो जार इग्यारों की जंगना उसर हो रहे है तो जंगना हर दस साल में होती है इसलिए एक बार भड़काया गया है और मुझे बताए है का हमारे पडोशी देशों से जो अलप संक्यक परेसान हो के दुखी हो करके उनको प्रताडित करके वो कहां जाएंगे बारत क्या लाव और इको पहली बार नहीं हो रहा है इतो प्यासे जब आये तो हमने संदी लंका साय तो हमने उनको नागरिक बनाया अब हम नागरिक बनाने उसमें और इनके नेता मातमा कांदी से लगाकर डॉक्टर राजंदर बने वाला यह खतम होने वाला की मुझे आदे आपने बहुत पहले प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी के लिए का था कि बने वाले फिर दोबार आपने बात कही भविश्य किस तरीके से देखते हैं क्योंकि बार बार मीडिया जो है एक बात और कह रहा है कि राज्यों में बी परिवार बार बाय बाद भाई पटिशावाद ने बटी हुई थी वह राजनीती की वुकास की आर होड़ी है और आम अद्दाथा को मैसुस हुआ है कि पहली बार देश में सा परदान opaque मेरे गाव की मेरे अश़ुपा आदा कुम्त इंगा कि चिंता कर रहा है वह इसलिए ने ही जिए अध करसी ल önस यह कर जाले चाए मेरे शीय आए उनले जो काम हाधा कर यह गाउं के व्यक्ति पर है इसलिए नरेंदर मोदी बहुत लंबे साम तक और हम नरेंदर मोदी हिंदुस्तान ही नहीं नरेंदर मोदी इस समय दुनिया के नेता बन चुक है अभी जब अमेरिका और इरान के बीच में भी खटपट हुई इरान के लोगों कहना पड़ा कि अगर अच्छी बात है आप भी उनके उस समारों में गए थे तमाम बाते हुई लेकिन सियासत में कई तरीके की बाते चलती है अब और भी नाम एकदम से आने लगते हैं आपका तो बरसों से आता ही है कि आप अगले मुख्यमंत्री हो सकते हैं सुन्द्रा राजे लगबग लगा यहानने फैना उनके है तुर चल दोनों माल लिया कि मेरे हैं सुएकार क्या उन्होंने और तो पर राजनिती में क्यों नहीं चलना चाहिए भैरा बहुत सीदा कहना है जो भी राजनिधी में आएगा उसके मन में सौबावी कपेक्षा रहेगी कि मैं कुछ ने कुछ बनूँ और फिर आप लोगों को मज़ा आ जाता थोड़ा सा एक कारगम अच्छा करेगा तो उस रेस में आ गया इसलिए इसमें क्या पुरा है यहां पार्टी निने करती है हमा सकता है इसात्ता है इसका मतलब सोचता है कि अब राजस्तान में हम बन सकते हैं इतना सोचना है तो अच्छी बात है पहले कांग्रेस ही सोचते हमारे आप पहले आज से बागर 20-30 साल पहले देखो हमारे पुराने लिता हूँ तो चुनाव लड़ते से मैं तेह करके लड़ते थे कि मेरी जमान चर्थ होगी अब तेह करक है इतना बुरा क्या है फरस्ट इंडिया न्यूस से खास बाचीत की है उम प्रकाश माथूर साहब ने राजस्तान की नवज को बहुत भी जानते हैं राजस्तान की राजनीती पर पकड़ रखते हैं और बहुत भी ये भी जानते हैं कि राजस्तान की राजनीती में आगाम